आरे कामात्मी की खौईश होती कि उसके घर में एक स्विमिंग पूल हो लेकिन महेंगा होने के कारण हम सब इसको लगवा नहीं पाते हैं लेकिन आज यह आपकी समस्या सौल वरने वाली है क्योंकि आज हम आपको जहां पर लेकर क्या हैं यहां पर बना जाते हैं चलते फिरत से पूल और इसको बनाने का तरीका बहुत ही ज्यादा गजब का होता है तो जिलिए सर से बात करते हैं थोड़ा सा जानकारी लेते हैं के बारे नमस्कार सर आप अपना च्छोड़ा सा परीजय दीजिएगा मेरा नाम अरुन देव त्यागी है जी और यह हमारी कंपनी है आ अप कर मारी मतिरियाल कौन कौन सा होता हूगा मतौन कश होता होता है जी यह नितलर कमके तर्फिगल्स में निकले जागा टेह घर रौट तो ना आग-लोगती है न बढ़ida कि अथ चरू लागता यह जे इस पर इतलं कर शलूशन लगता है जी और इसम दिखरेंगी यह नन पानी से धुलाई, फिनिशिंग, सर्फेसिंग हो रही है, जी जी सेकेंड प्रोसेस, लेइंग ओव दे मेट्रेल होता है, इसमें कि हम पूरा पूरा फाइबर ग्लास तड़ा देते हैं, ये एक पूल बन रहा है, ये दूसरा पूल बन रहा है, थर्ड इस्टेज होती है हमार अज होती है, उट पोल बन रहा हो और उठाक पर अपके जगह पर रख दिया, और उठाक दोर पैबर बनाते हैं, ये जी सब्सक्रां के लिए आपकी सटक चोटी है, गली चोटी है, ख्रेंस नहीं जा सकती, पहाडों पर बनाते हैं, उस जूसरे उप्शन तरह के लिए यह आपका पानी साफ रखता है एक बार पानी बहरते हो जीजिए लेकिन आप लगा दो बूल जाओ अच्छा मुझे लिए जिसे को प्लम्बिंग नी कोई प्लम्बिंग नी होगा जीरो परसें वाटर वेस्टीज बहुत गजब चीज़ है हम लोग हजारों लगा चुके हैं इसकी एरिया बगर्रा क्या होगी और इसको कहा कहा पर इंस्टॉल कर सकते हैं इनका अपना वजन कोई नहीं होता है जो वजन है पानी का वजन होता है तो छट पर लगाने के लिए बैस्त है अब यह जो आम यह जो ज़न फुद्व लंबा है और इसके अंदर में सब चीजे लगी हैं जैसे यह थे प्त्त प्त लगा जाएंगे इसे अंदर उच जाएंग इसी में हमारे पाँ चड़ने के लिए इस्टेश है इसके अंदर इजो शीट लगी है ये कौन से शीट है ये बेसिकल हमने एक नया डिसक डिजाइन किया लोग नॉर्मली वाइट और ब्लू हो जादा पसंद नहीं कर रहे थे तो हमने किया कि सारा इसकी इंपोर्ट कर आई ह और ने कि बाँ से प्रिंट कराते हैं उसके अंदर डालते हैं तो ना तो खतम होती है ना खराब होती है 25 सल की गरेंटी ये अर इसके अंदर जो लुक आरा इव भी बहुत हमेजिग है इसमें ये एक डिजाइन है मेरे पास 600 इजाइन है ओके गरेन एड़ ग्री तोर इसे यह हमारे heat pumps है जो पानी को गरम ठंडा करने के लिए होते हैं और फिर अगें जितने भी accessories हैं जितने भी liners हैं वो सारे हमारे यहां पे store होते हैं वाला पूल है हमारा 22 by 7 by 4 feet जी इसके नीचे रखा है 19.5 by 9.5 by 4 जी उसके अगे रखा है 15 foot 4 उसके ओपर रखा है family olive pool 21 foot 11 foot अच् different shape है जी उसके बाद में आपको मैं Roman दिखाता हूं इदर में यह Roman shape है इसमें 3 step आती है तो यह तरफ से गोल होता है बाकी जगह से चकोर होता है उसके अलावा यह जो पूला छोटा देख रहे हैं यह प्लंच पूल है जी चोटे farmhouses के लिए या flats के लिए होता है उसके नीच 520 यह हमारा फूट का है इस हादेश्च पूल है यो टारा फूट का है जी साथस प्रशार होट करे सब्सक्काने मरे पर यह 9 whatnot ऐसे जो रुख है इधिनले सारे अननिच है वार्वान करत है जो बिकूलद सlated अगर हम उसमें मतलब और भी कोछे कस्टमाइज कराना चाहिए जैसे बच्छे के लिए ये वाले पूल है फिक्स शेफ फिक्स जो दूसरे वाले प्रीफ है उसके नहीं बना सकते हैं तो दूस्तों जैसा कि सर ने बोला है कि हर घर पूल डिजर्व करता है और इस तरीके से य हमारे एक चंड़ई में है बैंगलोर में नाइडा में है डिस्प्लेइश एंटर है वहां पे पूल लाइव लगे हो हैं तो किसी को आके देखना है बात करना है तो महां पे बात कर सकते हैं पोन नंबर के लिए देकन गो तो अबर साइट आर्देवपूस.com या फेस्बू सबसे बड़े स्वेमिंग फूल मैनुफेक्टरिंग कंपनी यहां पर किस तरीके से बनाए जाते हैं पूल बहुत ही तरीका अमेजिंग है तो अगर आपको इनको काम करने का तरीका और हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर कॉमेंट करके जरूर बताएगा वीडि मैनन जेढन लग दो अ आपको जा वीडियो तरीके साओी जेजरा वी तरीका गौशवड़ा है वीडियो डिस नेग है रसरास क्ल estày करने टो लूरा वीडियो थाऊ ँूल सभसारा औरेता है तरीका इनको पंड़ारा बरास के का ओने मुट हमारीकी देंट है था फूल-बती